नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Gyankaadda पर। दोस्तों मैं हूं राकेश सिहाग। जैसा कि आपको पता है हमारी 500 क्वेश्चनों की सीरीज चल रही है और इस सीरीज में मैं आपको 11 वीडियो कंप्लीट करवा चुका हूं। आज हम पढ़ने वाले हैं 12 नंबर वीडियो के बारे में। वीडियो का नंबर मत देखिए, आपको देखना है क्वेश्चन मैंने कितने करवा दिए। 390 नंबर क्वेश्चन तक मैं आपको करवा चुका हूँ। अब हम बात करने वाले हैं तीन सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन से। तो वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, बस आप वीडियो को एक बार शेयर अपने दोस्तों तक कर दीजिए, क्योंकि मेहनत आपके लिए कर रहा हूं तो थोड़ा सा आपसे मैं मांग सकता हूं, एक शेयर आपसे मांग सकता हूं, एक शेयर कर दीजिए बस, ठीक है। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और प्यारे साथियों, इसके बाद आपके पास दो ऑप्शन हैं। ये जैसे ही 500 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे उसके बाद आपको मैं दो ऑप्शन देता हूँ। पहला ऑप्शन तो आपका ये है कि आपको मैं थ्योरी क्लास करवा दूँ। दूसरा ऑप्शन है कि मैं आपको इसी प्रकार से एमसीक्यू करवाता रहूं। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको किस प्रकार के का सेशन चाहिए, वो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे और उसी कमेंट के आधार पर मैं आपके लिए क्लास आगे स्टार्ट करूंगा, ठीक है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की 500 क्वेश्चन की सीरीज को 12 नंबर वीडियो आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, तीन सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन से प्रेजेंट करूंगा। बड़ा शानदार वीडियो होने वाला है, आप अंत तक बने रहेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात बता दूं मैं आपको कि हमारा जो दो टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुके हैं। दूसरा टॉपिक मैंने आपको पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, रक्त परिसंचरण, अंतःस्रावी तंत्र, तंत्रिका तंत्र, इनसे संबंधित करवाया था। लगभग इसके एक सौ तिहत्तर क्वेश्चन मैंने आपको करवाए थे, लगभग एक सौ तिहत्तर क्वेश्चन, ठीक है। 200 क्वेश्चन मैंने आपको आधारभूत तत्व और दैनिक विज्ञान के करवाए थे। और अब मैं आपको पोषण के करवा रहा हूँ, यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, इनके बारे में करवा रहा हूँ। इसके क्वेश्चन मैं आपको लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन के लगभग करवाऊंगा। उसके बाद आपका एक टॉपिक बचेगा, वो छोटा सा टॉपिक है, उस टॉपिक का आप नाम लिख सकते हो स्वास्थ्य विज्ञान। और स्वास्थ्य विज्ञान में प्यारे साथियों दो टॉपिक आते हैं। एक आपका आता है संतुलित भोजन, और संतुलित भोजन के अंदर यही टॉपिक आ जाता है आपका पोषण का। संतुलित भोजन में यही टॉपिक आ जाता है, तो वैसे इसको अलग से दे दिया। अब स्वास्थ्य विज्ञान के अंदर आपका एक आता है असंतुलित भोजन। अब असंतुलित भोजन से क्या होता है, आपको रोग होते हैं। तो एक टॉपिक आपका रोग का रह गया, वो रोग का टॉपिक मैं आपको अलग से करवाऊंगा। और रोगों से संबंधित मैं आपको लगभग पचास क्वेश्चन करवाऊंगा जो बड़े इंपॉर्टेंट होंगे, जो एग्जाम में आए हुए होंगे, ठीक है। इस प्रकार से हमारी 500 क्वेश्चनों की सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। अगर फिर भी इसको आगे जारी रखना है, इसी सीरीज को आगे जारी रखना है या फिर नई सीरीज आपके लिए चालू करनी है, वो आप बता दीजिए। 500 क्वेश्चनों की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। जैसे 500 क्वेश्चन का क्लास कंप्लीट होगा उसके बाद पीडीएफ आपको मिल जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस आप बता दीजिए किस प्रकार से आपको पढ़ना है, आप कहोगे वैसे मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को तीन सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन से। तीन सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपके सामने है प्यारे साथियों। हाँ, बड़ा कर दिया मैंने आपके सामने, देख लीजिए, जूम इसको कर दिया है। क्वेश्चन है कि तत्कालिक ऊर्जा का स्रोत किसे माना जाता है, यानी तत्कालिक अगर ऊर्जा प्राप्त करनी है, तत्कालिक ऊर्जा अगर आपको प्राप्त करनी है तो आप किसका उपयोग करेंगे।
किसका उपयोग करेंगे प्यारे साथियों? ग्लूकोज का उपयोग करते हैं। आपने देखा होगा ग्लूकोन डी, ग्लूकोन सी, यानी आप दौड़ लगा रहे हैं और आप थक जाते हैं तो आप किसका उपयोग करते हैं? ग्लूकोज का उपयोग करते हैं, ग्लूकोन डी का उपयोग करते हैं। तो ग्लूकोन डी एक प्रकार की ग्लूकोज होती है, ठीक है। जिस प्रकार से आपने खिलाड़ियों को देखा होगा, खिलाड़ी बहुत ज़्यादा दौड़ लेते हैं तो उसके बाद वो पानी पीते हैं, वो पानी नहीं होता प्यारे साथियों, वो एक प्रकार का ग्लूकोज होता है जिससे उनको ऊर्जा फिर से मिल जाती है। ग्लूकोज हमारे शरीर में जाते ही तुरंत ऊर्जा देने का काम करता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो कोशिका भित्ति प्यारे साथियों सेलुलोज की बनी होती है। कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। अब ये कोशिका भित्ति क्या होती है? तो प्यारे साथियों कोशिका भित्ति केवल और केवल पादप कोशिका में पाई जाती है। किसके अंदर? पादप कोशिका में। पादप कोशिका का सबसे बाहर का जो आवरण होता है, सबसे बाहर का जो आवरण होता है, उस आवरण को हम क्या बोलते हैं? उस आवरण को बोलते हैं कोशिका भित्ति। क्या बोलते हैं? कोशिका भित्ति। और ये कोशिका भित्ति यानी बाहर का आवरण पादप कोशिका के अंदर किसका बना होता है? तो सेलुलोज का बना होता है। और सेलुलोज के बारे में मैंने आपको कल बताया था, अगर आपको याद है तो मैंने आपको सेलुलोज के बारे में बताया था कि सेलुलोज जो है ना वो प्रकृति में सर्वाधिक पाया जाने वाला पदार्थ है। सेलुलोज प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला पदार्थ है और मनुष्य के शरीर में इसका पाचन नहीं होता, क्योंकि इसका पाचन सिक्किम भाग में होता है और मनुष्य के अंदर जो सिक्किम भाग होता है बड़ी आंत का, वो एक अवशेषी अंग होता है। जिसने कल की क्लास देखी थी उनको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो कोशिका भित्ति पादप कोशिका का बाहर का आवरण होता है, सेलुलोज का बना होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक हेक्सोज शर्करा का उदाहरण है? हेक्सोज शर्करा है ना, हेक्सोज शर्करा का उदाहरण किस कौन सा है? यानी जिसके अंदर छह प्रकार की शर्कराएं पाई जाती हैं, तो उनका नाम है प्यारे साथियों डीऑक्सीराइबोज शर्करा। डीऑक्सीराइबोज शर्करा जो है ना, डीऑक्सीराइबोज शर्करा जो किसके अंदर पाई जाती है? डीएनए के अंदर पाई जाती है या डीएनए के अंदर, है ना, डीएनए के अंदर पाई जाती है आपकी डीऑक्सीराइबोज शर्करा। तो ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा हेक्सोज शर्करा के नाम से जानी जाती है, इसको हम हेक्सोज शर्करा भी बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना प्यारे साथियों, ठीक है। ये जो ग्लूकोज, फ्रक्टोज और लैक्टोज हैं ये आपकी मोनोसेकेराइड हैं। क्या है ये? मोनोसेकेराइड, यानी इसके अंदर सिर्फ खुद हैं या अकेली हैं, लेकिन डीऑक्सी के अंदर छह प्रकार की शर्कराएं पाई जाती हैं, इसलिए इसको हेक्सोज शर्करा की श्रेणी में रखा है। अगला क्वेश्चन है कि अतिरिक्त वसा कौन से ऊतकों में जमा होने लगती है? अतिरिक्त वसा यानी हम ज़्यादा वसा का उपयोग कर लेते हैं तो वो हमारे कौन से ऊतकों में जाकर के जमा होने लगती है। तो प्यारे साथियों आपको पता है हमारे शरीर में जो ऊतक होते हैं वो ऊतक तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक ऊतक उसमें होता है वसीय ऊतक। वसीय ऊतक वो सिर्फ क्या करता है? वसा का संचरण करता है, यानी वसा को संग्रहित करता है वसीय ऊतक। और वसीय ऊतक को हम बोलते हैं एडिपोज ऊतक। क्या बोलते हैं? एडिपोज ऊतक बोलते हैं। तो एडिपोज ऊतक जो है ना उसको हम वसीय ऊतक बोलते हैं। और ये जो वसीय ऊतक होता है प्यारे साथियों, यही क्या करता है?
अतिरिक्त वसा को जमा करने का काम करता है। हम ज़्यादा चिकनाई खाएंगे तो ज़्यादा चिकनाई जाकर के कहाँ पर इकट्ठी हो जाएगी? वसीय ऊतक या फिर एडिपोज ऊतक में वृद्धि हो जाएगी। और वसीय ऊतक कहाँ पर पाया जाता है प्यारे साथियों? ये जो एडिपोज ऊतक है ये हमारे पेट में पाया जाता है। कहाँ पर? पेट में, पेट वाले भाग में। इसीलिए ज़्यादा चिकनाई खाने पर हमारा पेट बढ़ जाता है, पेट बढ़ जाता है, मोटापा आ जाता है इस वसीय ऊतक के कारण। अत्यधिक वसा हमारे वहां पर जाके जमा हो जाएगी और पेट बढ़ जाएगा, यही कारण है वो। तो समझ में आपको आया होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन की मूल इकाई क्या है? प्रोटीन की मूल इकाई क्या है? मैंने आपको बताया था, देखिए जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट, उसकी मूल इकाई क्या होती है? कार्बोहाइड्रेट की मूल इकाई आपकी शर्करा होती है। ठीक है, शर्करा, शर्करा बहुत सारी शर्कराएं मिलकर के कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करती हैं। बहुत सारे एमिनो अम्ल मिलकर के प्रोटीन का निर्माण करते हैं। बहुत सारे नेफ्रॉन मिलकर के किडनी का निर्माण करते हैं, वृक्क का निर्माण करते हैं। और बहुत सारे न्यूरॉन मिलकर के तंत्रिका तंत्र का निर्माण करते हैं, तंत्रिका तंत्र का निर्माण करते हैं। तो प्रोटीन की मूल इकाई क्या हो गई? एमिनो अम्ल। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन का नामकरण किसने किया? प्रोटीन का नामकरण किसने किया? तो प्यारे साथियों आपको पता होना चाहिए प्रोटीन का जो नामकरण है वो किसने किया? प्रोटीन का नामकरण किया था बर्जिलियस और मुल्डर ने। बर्जिलियस और मुल्डर नाम के दो वैज्ञानिक थे प्यारे साथियों, उन्होंने ही प्रोटीन का नामकरण किया था। ठीक है, प्रोटीन का नामकरण बर्जिलियस और मुल्डर ने किया। अगर आपको ये याद नहीं है और आपको ये तीन याद हैं तो आप आराम से कर सकते हो। वाटसन और क्रिक ने डीएनए का द्वि मॉडल प्रस्तुत किया था, द्वि मॉडल है ना, द्वि मॉडल जिसको बोल सकते हैं, यानी इसकी दो संरचनाएं, दो संरचनाएं होती हैं, द्विकुंडलित, द्विकुंडलित मॉडल, द्विकुंडलित मॉडल आपसे पूछेगा कि डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल किसने प्रतिपादित किया, तो वाटसन और क्रिक ने प्रतिपादित किया। अच्छा, मार्सेलो मेलपिगी ने क्या किया था? तो मार्सेलो मेलपिगी ने जानवरों के अंदर कोशिका की खोज की थी। जानवरों में कोशिका की खोज, जानवरों में कोशिका की खोज या फिर जानवरों में कोशिका को पहचाना, कोशिका की पहचान, इसके लिए मार्सेलो मेलपिगी प्रसिद्ध हैं। और रॉबर्ट हुक को आपको पता है प्यारे साथियों, इन्होंने तो कोशिका को खोज डाला था, कोशिका की खोज की थी, आप सभी को पता है। इसी प्रकार से रॉबर्ट हुक के नाम के जैसे एक होता है रॉबर्ट ब्राउन, एक रॉबर्ट ब्राउन था, उन्होंने प्यारे साथियों केंद्रक की खोज की थी कोशिका के अंदर। ठीक है, कोशिका के अंदर, ये बात भी आपको कहीं ना कहीं ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन, प्रोटीन में सी एच ओ के अलावा लगभग 16% मात्रा में कौन सा तत्व मौजूद होता है? आपका जो प्रोटीन होता है प्यारे साथियों, उसमें मुख्य रूप से तो आपके सी एच ओ ही पाए जाते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही पाए जाते हैं, लेकिन एक तत्व और होता है जो लगभग 16% मात्रा में पाया जाता है, उसकी मात्रा 16% होती है प्रोटीन के अंदर। तो उस तत्व का नाम आपको बताना है, तो उस तत्व का नाम आपको बताना है प्यारे साथियों, है ना, उस तत्व का नाम आपको बताना है जो प्रोटीन में पाया जाता है, तो उसका नाम है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन आपका कितने परसेंट मात्रा में पाया जाता है? तो 16% मात्रा में प्रोटीन के अंदर पाया जाता है।
अच्छा, ये क्वेश्चन मैंने आपको पीछे बताया था, सी एच ओ का जो अनुपात होता है वो आपको मैंने बताया था कब, जब मैंने आपको कार्बोहाइड्रेट पढ़ाया था। कार्बोहाइड्रेट में क्वेश्चन आपको पूछेगा कि कार्बोहाइड्रेट में सी एच ओ का अनुपात क्या होता है, तो एक अनुपात दो अनुपात एक। किसकी बात है? कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन की बात नहीं है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, प्रोटीन का मुख्य स्रोत क्या माना जाता है? यानी कहने का मतलब प्रोटीन हमें सर्वाधिक किससे प्राप्त होती है? सर्वाधिक प्रोटीन हमें किससे प्राप्त होती है? तो प्यारे साथियों सर्वाधिक प्रोटीन जो है ना वो हमें सोयाबीन से प्राप्त होती है। सर्वाधिक प्रोटीन सोयाबीन से प्राप्त होती है। और सर्वाधिक आपकी जो, सर्वाधिक आपका जो कार्बोहाइड्रेट है, सर्वाधिक जो कार्बोहाइड्रेट है वो आपको प्राप्त होता है चावल से। सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट चावल से और सर्वाधिक प्रोटीन आपको प्राप्त होती है सोयाबीन से। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, किस शैवाल में प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है? किस शैवाल के अंदर प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो ध्यान रखना साथियों, उस शैवाल का नाम आपको बताना है जिसमें प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है। वैसे तो सोयाबीन में सर्वाधिक प्रोटीन प्रोटीन होता है, लगभग पैंसठ परसेंट प्रोटीन होता है शैवाल, सोयाबीन के अंदर, लेकिन आपको पूछा है शैवाल का नाम, तो उस शैवाल का नाम है क्लोरेला। क्लोरेला नाम का जो शैवाल है प्यारे साथियों, उसके अंदर सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये एक शैवाल होता है जो, जिसको हम काई बोलते हैं, जो पानी के अंदर पाई जाती है ना, हरी हरी, वही आपका क्लोरेला प्रोटीन है, क्लोरेला शैवाल है और इसके अंदर सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन होती है। अगर शैवालों की बात करें तो, है ना, शैवालों की बात करें तो, वरना तो सोयाबीन के अंदर होती है प्रोटीन सबसे ज्यादा। ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 400 नंबर क्वेश्चन, 400 नंबर क्वेश्चन है कि किस शैवाल को अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन कहा जाता है? किस शैवाल को अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन कहा जाता है? तो प्यारे साथियों, जिनके अंदर सर्वाधिक प्रोटीन होगी वही आपका क्या कहलाएगा, वही आपका क्या कहलाएगा, भोजन कहलाएगा। तो क्लोरेला नाम का जो आपका प्रोटीन होता है, क्लोरेला नाम का प्रोटीन, यही प्रोटीन क्या होता है, अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन कहलाता है। यही अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन कहलाता है क्लोरेला नाम का प्रोटीन। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, स्पाइरुलिना नाम का जो प्रोटीन होता है ना, ये स्पाइरु-, स्पाइरुलिना नाम का जो शैवाल होता है, इसमें सबसे ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता सर्वाधिक किसके अंदर होती है? तो स्पाइरुलिना में होती है। और सर्वाधिक प्रोटीन आपका किसमें होता है? क्लोरेला में। ठीक है, चलिए अब देखिए 401 नंबर और 402 नंबर क्वेश्चन आपको रटने पड़ेंगे, ध्यान रख लेना। क्वेश्चन है कि प्रोटीन संगठन में कुल कितने अमीनो अम्ल सक्रिय रूप में भूमिका निभाते हैं। यानी क्वेश्चन आपको क्या पूछा है कि जो प्रोटीन जो बनता है, प्रोटीन का जो एक अणु बनता है, प्रोटीन का एक अणु बनने में आपको एमिनो अम्ल के कितने अणु चाहिए जो सक्रिय रह सकें, कितने एमिनो अम्ल के सक्रिय अणु आपको चाहिए, ये पूछा है आपको। तो ध्यान रखना साथियों, इस क्वेश्चन का जो आंसर आपका होगा वो होगा 20, यानी 20 एमिनो अम्ल अगर सक्रिय रहेंगे तब आपका एक प्रोटीन का अणु बनेगा। एक प्रोटीन का अणु बनाने के लिए आपको 20 सक्रिय क्या चाहिए, एमिनो अम्ल के अणु चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी प्रकार से आवश्यक एमिनो अम्लों की संख्या कितनी होती है, आवश्यक एमिनो अम्लों की संख्या कितनी होती है, तो ध्यान रखना साथियों, आवश्यक एमिनो अम्लों की संख्या 10 होती है। 10 ऐसे एमिनो अम्ल होते हैं जिनकी आवश्यकता हमें सबसे ज़्यादा पड़ती है, ठीक है ना। तो ये याद, याद रखना पड़ेगा आपको। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद कर रहा हूँ प्यारे साथियों, ये जो मैं करवा रहा हूँ आपको ये बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत अच्छे से आप अपनी तैयारी कर रहे होंगे। अब आगे कैसे करवाना है, क्या करवाना है, मैंने आपको दो ऑप्शन दिए थे, ठीक है। उन दो ऑप्शन के आधार पर मेरे को बताना है आपको करवाना क्या है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, 403 नंबर क्वेश्चन। 403 नंबर क्वेश्चन है कि अनावश्यक एमिनो अम्लों की संख्या हमारे शरीर में कितनी होती है। ऐसे अनावश्यक एमिनो अम्ल कितने होते हैं हमारे शरीर के अंदर जिनकी हमें आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं होती, तो उनकी संख्या प्यारे साथियों होती है 10। 10 तो अनावश्यक होते हैं और 10 ही क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। 10 अनावश्यक, 10 आवश्यक, यह यह बात आपको याद रखनी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन, प्रोटीन संश्लेषण के स्थल को क्या कहा जाता है? प्रोटीन संश्लेषण का मतलब जहां पर प्रोटीन बनता है उस स्थल को क्या कहा जाता है, उस स्थान को क्या कहा जाता है। प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ पर होता है? तो प्यारे साथियों ध्यान रखना, प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है वो आपका लाइसोसोम के अंदर होता है। कहाँ पर होता है? लाइसोसोम। लाइसोसोम आपका प्रोटीन संश्लेषण करने का काम करता है, प्रोटीन को निर्मित करने का काम करता है। सॉरी, लाइसोसोम नहीं, राइबोसोम। लाइसोसोम नहीं, राइबोसोम। आपका ऑप्शन नंबर सी आएगा, राइबोसोम। राइबोसोम आपका प्रोटीन संश्लेषण का करने का काम करता है। प्रोटीन का निर्माण जो होता है ना वो राइबोसोम के अंदर होता है, ठीक है ना। राइबोसोम के अंदर आपका प्रोटीन का निर्माण होता है, ध्यान रखना। ये बात गलत बता दी मैंने, राइबोसोम आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। लाइसोसोम की बात करते हैं तो इसकी खोज डी डवे नाम के व्यक्ति ने की थी। डी डवे ने किसके अंदर खोजा था? चूहे की यकृत कोशिका में खोजा था, यानी चूहे की जो लीवर होती है उसमें खोजा था, है ना। लाइसोसोम को, लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। आत्मघाती थैली, आत्मघाती थैली किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को। राइबोसोम को प्रोटीन संश्लेषण की फैक्ट्री कहा जाता है। प्रोटीन संश्लेषण की फैक्ट्री, प्रोटीन संश्लेषण की फैक्ट्री क्यों कहते हैं? क्योंकि ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है, इसलिए इसको प्रोटीन संश्लेषण की फैक्ट्री कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? प्रोटीन की अगर कमी हो जाती है तो कौन सा रोग होता है? प्रोटीन की कमी से प्यारे साथियों आपका रोग होता है क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर नाम का जो रोग होता है प्यारे साथियों वो किसकी कमी से होता है? तो वो आपका प्रोटीन की कमी से होता है, ऑप्शन नंबर डी। स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, रिकेट्स रोग विटामिन डी की कमी से होता है और ओस्टियोमेलेशिया रोग जो है वो भी विटामिन डी की कमी से और कैल्शियम तत्व की कमी से होता है। और रिकेट्स रोग है वो भी विटामिन डी और कैल्शियम तत्व की कमी से होता है। ठीक है, तो ये क्वाशियोरकर रोग है वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा ये बीच में क्या है कि रुक जाता है प्यारे साथियों, पता नहीं इसकी क्या दिक्कत है, है ना। इसका चलान काटना पड़ेगा साथियों और कुछ नहीं, इसका चलान काटना पड़ेगा इस कंप्यूटर का, और दूसरा कंप्यूटर आपके लिए लेके आना पड़ेगा, और तो क्या है। हाँ चलिए क्वेश्चन है 406 नंबर क्वेश्चन, एंजाइम किसके बने होते हैं? एंजाइम जो है वो किसके बने होते हैं? तो प्यारे साथियों ध्यान रखना, एंजाइम जो बने होते हैं वो आपके प्रोटीन के ही बने होते हैं। किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं प्यारे साथियों, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, एंजाइम आपके प्रोटीन के ही बने होते हैं, ऑप्शन नंबर आपका जो बी होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं और पहले से ही मैंने मिलान करके दे दिए हैं, आपको सिर्फ याद करना है। मेरा मेन मोटो मेन मकसद जो है ना वो सिर्फ याद करवाना है आपको, बेहतर से बेहतर मैं आपको याद करवा दूं जिससे आप परीक्षा के अंदर पटाखा फोड़ दो, है ना। पटाखा फोड़ना है आपको एग्जाम के अंदर और पटाखा फोड़ने के लिए आपको याद रखना पड़ेगा। चलिए अगला क्वेश्चन 407 नंबर क्वेश्चन है कि एक तरफ आपको पदार्थ दे रखा है और एक तरफ आपको विटामिन ये प्रोटीन दे रखी है। भाई दूध के अंदर कौन सी प्रोटीन होती है? केसिन प्रोटीन होती है। अंडे के अंदर आपकी एल्बुमिन नाम की प्रोटीन होती है, बिल्कुल सही है, याद रखना। दाल के अंदर प्रोलेमिन नाम की जो प्रोटीन है वो आपकी दाल के अंदर होती है। हीमोग्लोबिन के अंदर ग्लोबिन प्रोटीन होती है और मक्का के अंदर जीन नाम की प्रोटीन होती है, जिन नाम की प्रोटीन आपकी मक्का के अंदर होती है। तो ये आपको मैंने पांच बातें याद करवा दी, पांच प्रोटीन आपको मैंने याद करवा दी, कहाँ कहाँ पाई पाई जाती हैं। अब याद करने का काम आपका है प्यारे साथियों, मैं आपको सिर्फ कंटेंट दे सकता हूँ। अब भाई नौकरी लगेगो लगोगे तो नौकरी भी तो पैसे भी तो आप खुद ही रखोगे ना, मेरे को तो नहीं दोगे, तो भाई याद तो करना पड़ेगा, मैं कंटेंट दे सकता हूँ। बुरी मत मानना इस बात को, मतलब मैं थोड़ा सा आपको उकसा रहा हूँ तैयारी करने के लिए। तो बात अगर बुरी लगे तो कोई बात नहीं, लग जाने दो, लेकिन जब नौकरी लग जाओ तब मेरे को माफ़ कर देना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन 408 नंबर क्वेश्चन, मनुष्य के बाल, नाखून, जानवरों के सींग, खुर में के अंदर कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? यानी मनुष्य के जो बाल होते हैं, नाखून होते हैं, जानवरों के सींग होते हैं, खुर होते हैं, उनके अंदर कौन सी प्रोटीन होती है? तो उनके अंदर जो प्रोटीन होती है प्यारे साथियों उनका नाम है किरेटिन। किरेटिन नाम का जो प्रोटीन होता है प्यारे साथियों वो हमारे बालों में पाया जाता है, हमारे नाखूनों में पाया जाता है, हमारे जानवरों के सींगों में पाया जाता है।
खुर के अंदर पाया जाता है किरेटिन नाम का प्रोटीन। और इसी क्रिएटिन के द्वारा जो कीट होते हैं, कीट, उनका बाहरी आवरण बना होता है। कीटों का जो बाहर का आवरण है वो भी आपका क्रिएटिन के द्वारा ही बना होता है। हिस्टोन नाम की जो प्रोटीन है प्यारे साथियों, वो गुणसूत्र निर्माण में सहायता करती है। गुणसूत्र निर्माण में सहायता करने का काम कौन करती है? हिस्टोन नाम की प्रोटीन करती है। केरोटिन जो प्रोटीन है प्यारे साथियों, वो आलू के अंदर पाई जाती है। इसके दो प्रकार और होते हैं, एक तो अल्फा होती है, अल्फा केरोटिन। अल्फा केरोटिन आपकी पाई जाती है किसके अंदर? अल्फा केरोटिन पाई जाती है प्यारे साथियों गाय के दूध के अंदर। गाय के दूध का जो पीला रंग होता है, गाय के दूध का पीला रंग, उसमें क्या पाई जाती है? अल्फा केरोटिन। और जो गाजर होती है, गाजर, गाजर में भी आपकी अल्फा केरोटिन ही पाई जाती है। अच्छा, दूसरी अगर हम बात करते हैं बीटा कैरोटीन की, तो बीटा कैरोटीन आपकी पाई जाती है प्यारे साथियों आम के अंदर। आम का पीला रंग, आम का जो पीला रंग होता है वो किसके कारण होता है? बीटा कैरोटीन के कारण होता है। एक्टिन और मायोसिन की बात करते हैं तो ये आपकी मांसपेशियों के अंदर पाई जाती हैं। कहाँ पर पाई जाती हैं? मांसपेशियों के अंदर। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है इंपॉर्टेंट तरीके से। अगला क्वेश्चन है कि मांसपेशियों का निर्माण करने वाली प्रोटीन कौन सी है? तो अभी अभी मैंने बताया था एक्टिन और मायोसिन। एक्टिन और मायोसिन आपकी मांसपेशियों का निर्माण करने वाली प्रोटीन होती हैं। चलिए, गुणसूत्र निर्माण में कौन सी प्रोटीन काम आती है? तो गुणसूत्र निर्माण में आपकी हिस्टोन नाम की प्रोटीन काम आती है। अभी भी मैंने आपको बताया था, अभी अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है। और प्यारे साथियों, ये जो आपका ग्लाई ग्लाइएडिन दे रखा है, ग्लाइएडिन क्या करता है? हमारे शरीर में रेशेदार पदार्थों का निर्माण करता है। रेशेदार पदार्थों का निर्माण करने का काम कौन करता है प्यारे साथियों? ग्लाइएडिन नाम का प्रोटीन करता है, जिसके द्वारा हमारे कब्ज की बीमारी दूर होती है। कब्ज की बीमारी दूर करने का काम कौन करती है? ग्लाइएडिन प्रोटीन करती है, ठीक है। और ये गोसिपिन आपकी कपास के अंदर पाई जाती है, इसलिए इसको कपास प्रोटीन के नाम से जाना जाता है। तो जल्दी जल्दी मैं आपको थोड़ा क्वेश्चन करवा रहा हूँ, तो आप बुरा मत मानना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको करवाने ज़रूरी हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए थोड़ा करवा रहा हूँ। चलिए चार सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखिए। चार सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, जोर जोर से बोल बोल के ये पूछ रहा है कि प्रोटीन का मुख्य कार्य क्या है। प्रोटीन का मुख्य कार्य क्या है वो आपको बताना है। प्रोटीन का जो मुख्य कार्य है प्यारे साथियों वो आपको बताना है। और प्रोटीन का मुख्य कार्य देखो, ऊर्जा प्रदान करना। अच्छा, दूसरा ऊर्जा के साथ साथ आपको पूछा है ऊर्जा प्रदान करना, शरीर निर्माण व मरम्मत में सहायता करना, आनुवंशिक गुणों को स्थानांतरित करना, कोई नहीं, तो ये तो हो नहीं सकता। आनुवंशिक गुणों को स्थानांतरित करने में ये काम नहीं आता है प्यारे साथियों। आनुवंशिक गुणों को तो स्थानांतरित आपका डीएनए और आरएनए करते हैं, डीएनए और आरएनए करते हैं, इसलिए ये काम नहीं आता, ये भी नहीं होगा। अच्छा, ऊर्जा प्रदान तो हमें सर्वाधिक कहाँ से प्राप्त होती है? सर्वाधिक तो हमें वसा से प्राप्त होती है, और उसके बाद हमें कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होती है, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट से, उसके बाद हमें प्रोटीन से प्राप्त होती है। तो ज़्यादा तो काम नहीं करता ऊर्जा प्रदान करने का, लेकिन सबसे ज़्यादा काम करता है ये शरीर का निर्माण करने का और मरम्मत करने का। शरीर का निर्माण और मरम्मत करने का काम कौन करता है? प्रोटीन करता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि जीव द्रव्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक, यानी हमारा जो शरीर होता है उसके अंदर जीव द्रव्य पाया जाता है। हमारी जो कोशिका होती है, कोशिका, कोशिका के अंदर का एक भाग होता है जिसको बोलते हैं जीव द्रव्य। क्या बोलते हैं? जीव द्रव्य। अच्छा, जीव द्रव्य होता क्या है? कोशिका के दो भाग होते हैं, एक तो होता है बाहरी भाग जिसको हम क्या बोलते हैं, कोशिका भित्ति या फिर झिल्ली, कोशिका झिल्ली बोलते हैं, लास्ट बाहर का भाग। और उस कोशिका झिल्ली के अंदर का जो भाग होता है उसको हम क्या बोलते हैं, अंदर का जो भाग होता है इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं जीव द्रव्य। और इस बाहर के भाग को हम क्या बोलते हैं, कोशिका भित्ति। तो ये जो अंदर का जो आपका जीव द्रव्य वाला भाग होता है इसके अंदर सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है, तो इस अंदर वाले भाग में सर्वाधिक मात्रा में आपका प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्रोटीन। जैसे मैं आपको बताऊं, देखिए ये आपकी क्या है, बाहर की परत है। इस बाहर की परत को बोलते हैं प्यारे साथियों कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, ठीक है, कोशिका झिल्ली। और इसके चारों ओर एक और पाई जाती है परत, उस परत को बोलते हैं कोशिका भित्ति। उसको हम क्या बोलते हैं, कोशिका भित्ति बोलते हैं। ठीक है, अब बात है अंदर की। अंदर जो है ना, यहाँ पर एक पाया जाता है इस प्रकार का केंद्रक, ठीक है, एक केंद्रक पाया जाता है। अच्छा, दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है साथियों, मैं और बात बताऊं आपको, यहाँ पर कुछ पदार्थ पाए जाते हैं जैसे कार्बो, आपके वो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, लाइसोसोम हो गया, राइबोसोम हो गया, लवक हो गया, वो पाए जाते हैं। तो ये जो अंदर वाला जो आपको भाग दिखाई दे रहा है ना, ये अंदर वाला, ये अंदर वाला, ये वाला भाग, ये वाला, इस भाग को हम बोलते हैं जीव द्रव्य। क्या बोलते हैं? जीव द्रव्य बोलते हैं। और इस जीव द्रव्य के अंदर सर्वाधिक मात्रा में आपका क्या होता है, प्रोटीन होता है। ठीक है, अब तो समझ में आ गया होगा बिल्कुल। चलिए भाई अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन है कि लिपिड यानी वसा किसके बने होते हैं? देखिए प्रोटीन तो है ना, प्रोटीन तो एमिनो अम्लों से बने होते हैं, ये तो प्रोटीन एमिनो अम्ल से तो प्रोटीन बने होते हैं। ठीक है, और वसीय अम्ल के द्वारा कौन बना होता है? वसीय अम्ल के द्वारा आपका बना होता है प्यारे साथियों, वसीय अम्ल के द्वारा आपका बना होता है वसा बना होता है। और ग्लिसरॉल भी एक प्रकार का वसा का ही उदाहरण है। तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल दोनों के द्वारा क्या है आपका, दोनों के द्वारा आपका वसा बना होता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर आपका डी क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल के द्वारा किसका निर्माण होता है प्यारे साथियों, ध्यान रखोगे आपका वसा का निर्माण होता है। ठीक है, चलिए ये रुक गया भाई साहब, हाँ सही है। हाँ तो बात करें अगले क्वेश्चन की। देखिए कि एक ग्राम वसा से मानव शरीर को कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। एक ग्राम वसा की बात हो रही है, एक ग्राम वसा की यहाँ पर बात हो रही है। तो प्यारे साथियों मैं आपको बता दूं, एक ग्राम वसा से, एक ग्राम वसा से जो ऊर्जा प्राप्त होती है वो प्राप्त होती है आपकी 9.3 कैलोरी। यहाँ पर कैलोरी पूछिए, अच्छा कैलोरी पूछिए तो कैलोरी में आपका आंसर होगा नौ तिरानवे सौ कैलोरी। अगर यहीं पर आपको पूछ लेता किलो कैलोरी, किलो कैलोरी पूछ लेता प्यारे साथियों, तो आपका आंसर हो जाता नौ पॉइंट तीन कैलोरी, किलो कैलोरी, नौ पॉइंट तीन किलो कैलोरी। अगर किलो कैलोरी में मान पूछता तो आपका ऑप्शन नंबर ए होता। अब आपको सिर्फ कैलोरी में पूछा है इसलिए आंसर आपका हो जाएगा तिरानवे सौ, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा एक बात आपको ध्यान रखनी है, चार के सी एल, के सी एल यानी चार किलो कैलोरी ऊर्जा हमें कहाँ से प्राप्त होती है? कार्बोहाइड्रेट से। ये आंकड़ा आपको ध्यान रखना है। और प्यारे साथियों मैं आपको बता दूं, चार पॉइंट एक, चार पॉइंट एक किलो कैलोरी, चार पॉइंट एक किलो कैलोरी ऊर्जा हमें कहाँ से प्राप्त होती है? प्रोटीन से प्राप्त होती है, ठीक है ना। तो ये कुछ आंकड़े ध्यान रखने हैं। और नौ पॉइंट तीन हमें प्राप्त होती है वसा से। अगला क्वेश्चन, संतृप्त वसीय अम्ल का उदाहरण क्या है? संतृप्त वसीय अम्ल का उदाहरण क्या है? तो भाई ये तो आपको याद रखना पड़ेगा। वसीय अम्ल जिसके अंदर वसा पाई जाती है, वसा वो होती है जो चिकनाई होती है। अब चिकनाई तो घी भी है, चर्बी भी है, मोम भी है। तो संतृप्त वसीय अम्ल आपको पूछा है तो संतृप्त वसीय अम्ल का उदाहरण आपका हो जाएगा प्यारे साथियों तीनों के तीनों, तीनों ही क्या है? संतृप्त वसीय अम्ल है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है मिलान करने का। मिलान आपको करना नहीं है, सिर्फ आपको याद करना है। मिलान मैंने पहले से करके दे रखा है तो आपको सिर्फ याद करने हैं। अच्छा, विटामिन ए किसका स्रोत है? गाजर का। गाजर के अंदर सर्वाधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। सूर्य के प्रकाश से हमें विटामिन डी मिलता है। हरी पत्तेदार सब्जियों और बिना पॉलिश किए हुए चावल जो होते हैं ना, उससे हमें विटामिन ई मिलती है। पालक से सर्वाधिक मात्रा में विटामिन के मिलता है। अंकुरित दानों से हमें सर्वाधिक बी मिलता है और आंवला से सर्वाधिक मात्रा में हमें क्या मिलता है? सी मिलता है। याद कर लेना साथियों, छह क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए, बड़े इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आंवला से सी मिलता है, गाजर से ए प्राप्त होता है, सूर्य के प्रकाश से हमें डी प्राप्त होता है, पालक से सर्वाधिक मात्रा में विटामिन के प्राप्त होता है। रह जाएगा याद, बिल्कुल याद करना पड़ेगा, इलाज नहीं है मेरे प्यारे साथियों। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन के नाम से जाना जाता है? सौंदर्य विटामिन या फिर प्रतिनपुंसकता विटामिन, यानी जो सुंदरता का विटामिन जिसको कहा जाता है, या फिर प्रतिनपुंसकता विटामिन, यानी प्रतिनपुंसकता का मतलब होता है कि जो व्यक्ति नपुंसक होता है तो उसको ठीक करने का काम कौन सा विटामिन करता है, उसको ठीक करने का काम कौन सा विटामिन करता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा विटामिन ई। विटामिन ई को ही क्या कहा जाता है? नपुंसकता का विटामिन, प्रतिनपुंसकता का विटामिन या फिर सौंदर्य विटामिन। यानी जिस व्यक्ति के अंदर विटामिन ई की कमी हो जाती है वो व्यक्ति चेहरे से भद्दा हो जाएगा, चेहरे पर से भद्दा हो जाएगा, उसके ऊपर झाइयाँ आ जाएंगी और इसके साथ साथ व्यक्ति नपुंसक भी हो सकता है, नपुंसक भी हो सकता है। इसका मतलब जो व्यक्ति सुंदर होगा वो उसके अंदर मर्दाना ताकत ज़्यादा होगी, इसका मतलब तो यही हो गया। ऑप्शन नंबर ई, ठीक है, option number A. Vitamin A को हम रेटिनॉल के नाम से भी जानते हैं, रेटिनॉल, है ना। और प्यारे साथियों इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? इसकी कमी से आपका रतौंधी रोग होता है, आपको पता होना चाहिए रतौंधी रोग। विटामिन डी की कमी से आपको पता है रिकेट्स रोग होना होता है बच्चों के अंदर, और विटामिन डी को हम बोलते हैं कैल्सीफेरोल। क्या बोलते हैं? कैल्सीफेरोल बोलते हैं। और विटामिन सी को हम बोलते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल, और इस विटामिन कमी से आपका स्कर्वी नाम का रोग होता है। और ये विटामिन सी जो होता है ना, इसको संक्रमण विटामिन भी बोलते हैं, एंटी संक्रमण विटामिन के नाम से भी इसको जाना जाता है, प्रतिसंक्रमण विटामिन के नाम से भी आपको आप इसको जानते हैं। तो ये सारी बातें आपको थ्योरी क्लास में पढ़ाऊंगा कभी, टेंशन मत लो, लेकिन अभी ये क्वेश्चन कर लो। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि कोबाल्ट युक्त विटामिन कौन सा है, यानी ऐसा विटामिन जिसके अंदर कोबाल्ट धातु पाई जाती है। तो प्यारे साथियों कोबाल्ट धातु पाई जाती है बी बारह के अंदर, और बी बारह को बोलते हैं साइनोकोबालामिन। क्या बोलते हैं? साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन। ध्यान रखना विटामिन बी बारह को साइनोकोबालामिन के नाम से जाना जाता है, बी बारह को, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए कोबाल्ट धातु साइनोकोबालामिन के अंदर होती है। अच्छा, फोलिक अम्ल ये किसका नाम है, किस विटामिन का नाम है? तो बी नाइन विटामिन को कहा जाता है फोलिक अम्ल, साइनोकोबालामिन कहा जाता है बी बारह को। अब ये नाम भी आपको ध्यान रखने हैं, साइनोकोबालामिन बी बारह को कहा जाता है, फोलिक अम्ल बी नाइन को कहा जाता है, पेंटाथेनिक अम्ल बी फाइव को कहा जाता है, और बायोटिन अम्ल, बायोटिन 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 अम्ल बी सेवन को कहा जाता है। और इस बी सेवन को हम एच विटामिन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एच विटामिन, विटामिन एच भी बोलते हैं इसको, ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सल्फर युक्त विटामिन जिसे हम विटामिन एच के नाम से भी जानते हैं उसका नाम क्या है? तो उसका नाम अभी भी मैंने बताया था प्यारे साथियों, बायोटिन। बायोटिन नाम का जो विटामिन है जिसको हम बी सेवन के नाम से जानते हैं, बी सेवन को ही एच विटामिन कहा जाता है, और इसके अंदर सल्फर पाया जाता है, सल्फर धातु पाई जाती है, सल्फर उपधातु पाई जाती है, ठीक है ना, सल्फर ए धातु पाई जाती है, ध्यान रखना इसके अंदर, बायोटिन के अंदर। अच्छा, थायमिन किसका नाम है? थायमिन आपका बी वन का रासायनिक नाम है, रेटिनोल आपका विटामिन ए का नाम है, साइन राइनोकोबालामिन आप राइनोफ्लेविन आपका बी टू का रासायनिक नाम है। ये याद आपको रखने हैं। अगला क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम ज्ञात विटामिन कौन सा है? सर्वप्रथम ज्ञात विटामिन यानी सबसे पहले कौन सा विटामिन खोजा गया था? तो सबसे पहले खोजा गया जो विटामिन है प्यारे साथियों उसका नाम है विटामिन सी। विटामिन सी सर्वा सर्वप्रथम खोजा गया विटामिन, ये किसके अंदर सर्वाधिक होता है? तो ये होता है आपका आंवला के अंदर, आंवला में सर्वाधिक होता है। बारबाडोज लीची भी आपका नाम याद रखना है, बारबाडोज लीची, बारबाडोज बारबाडोज लीची का नाम भी यहाँ पर आता है जिसके अंदर ये सर्वाधिक होता है। अच्छा, इसको हम बोलते हैं एस्कोर्बिक अम्ल। क्या बोलते हैं? एस्कोर्बिक अम्ल बोलते हैं।
एस्कॉर्बिक अम्ल बोलते हैं। सबसे पहले खोजा गया विटामिन है प्यारे साथियों, और इस विटामिन सी के द्वारा स्कर्वी रोग होता है। इसकी अगर कमी हो जाती है तो विटामिन सी से हमारे स्कर्वी रोग हो जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, विटामिन बी की अगर बात करते हैं तो विटामिन बी के कई प्रकार हो गए, vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B बारह। तो सभी आप, अभी आपको मैं बता नहीं पाऊंगा। विटामिन डी की अगर बात करते हैं तो इसको बोलते हैं कैल्सीफेरोल। क्या बोलते हैं? कैल्सीफेरोल बोलते हैं। और प्यारे साथियों विटामिन ई जो है ना, उसको सुंदरता का विटामिन और प्रतिनपुंसकता विटामिन कहा जाता है, वो मैंने आपको पीछे बता दिया था। और विटामिन जो ई है उसका रासायनिक नाम आपको ध्यान रखना है, इसको बोलते हैं टोकोफेरोल। क्या बोलते हैं? टोकोफेरोल बोलते हैं। ये बात आपको कहीं ना कहीं ध्यान रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन, किस विटामिन की कमी से पेशियों में थकान, शिथिलन यानी बर्निंग फिट सिंड्रोम होता है? पेशियों के अंदर थकान किस विटामिन की कमी से आती है, यानी कौन सा ऐसा विटामिन है जिसकी कमी हमारे शरीर में हो जाती है और फिर हमें मांसपेशियों में थकान महसूस होती है? उस विटामिन का नाम है pantothenic, pantothenic option number A यानी B five, vitamin B five की कमी से पेशियों में थकान उत्पन्न हो जाती है। ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद कर सकता हूं बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी विटामिन डीएनए निर्माण जीन्स द्विगुण में भाग लेती है? मैंने आपको बताया था प्यारे साथियों प्रोटीन के बारे में, कौन सी प्रोटीन डीएनए के निर्माण में सहायता करती है? तो हिस्टोन प्रोटीन। कौन सी प्रोटीन? Histone protein. ये तो बात अब प्रोटीन की थी, ये बात किसकी थी? प्रोटीन की थी। लेकिन प्यारे साथियों यहाँ पर बात आपको विटामिन की पूछी है, कौन सा विटामिन डीएनए के निर्माण और जीन का द्विगुण यानी जीन दो भागों में टूटता है, जीन क्या करता है, मतलब जीन का जोड़ा बनता है, जीन हमेशा जोड़े के रूप में रहता है और जब उसका जोड़ा बनता है तो उसमें कौन सी कौन सा विटामिन भाग लेता है, कौन सा विटामिन भाग लेता है? फोलिक अम्ल। फोलिक अम्ल भाग लेता है प्यारे साथियों vitamin B nine. Vitamin B nine जो है ना वही क्या करता है, इस डीएनए के निर्माण में और जीन्स द्विगुण में भाग लेने का काम करता है आपका विटामिन बी नाइन यानी फोलिक एसिड। अच्छा, बायोटिन को बी सेवन के नाम से जाना जाता है और इसी को बोलते हैं एच विटामिन, ठीक है। अच्छा, थायमिन आपका बी वन होता है और नियासिन आपका विटामिन बी थ्री होता है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? विटामिन शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो साथियों ध्यान रखना, विटामिन शब्द का जो प्रतिपादन है प्यारे साथियों वो किया गया था फंक के द्वारा। फंक नाम के व्यक्ति ने विटामिन शब्द का प्रतिपादन किया था और खोज की थी हॉपकिंस ने। हॉपकिंस ने खोज की थी और फंक ने इसकी क्या किया था, इसका नाम दिया था, फंक ने इनका नामकरण किया था। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, वसा में अघुलनशील विटामिन। देखो एक विटामिन दो प्रकार के होते हैं, विटामिन आपके दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है जल में घुलनशील और एक होता है जल में, एक होता है वसा में घुलनशील। तो जो जल में घुलनशील होगा वो वसा में नहीं घुलेगा और जो वसा में घुलेगा वो जल में नहीं घुलेगा। तो आपको जल वाले याद कर लेने हैं, आपको जल वाले याद कर लेने हैं। जल वाले होते हैं बी और सी। बी और सी विटामिन आपके जल में घुलते हैं और जो वसा में घुलते हैं वो घुलते हैं अड़के, अड़के यानी ए डी के ई, ये वसा में घुलते हैं, ये चिकनाई वाले होते हैं और ये आपके जल में घुलते हैं, है ना, ये जल में घुलते हैं बी और सी। तो ये जल में घुलेंगे तो ये वसा के अंदर नहीं घुलेंगे, वसा में क्या होगी, नहीं घुलेंगे। तो आपको यही पूछा है वसा में अघुलनशील, तो विटामिन ए आपका वसा में घुलता है, विटामिन बी आपका वसा में नहीं घुलता, इसलिए आपको आंसर यही हो जाएगा क्योंकि आपको अघुलनशील पूछा है, ठीक है ना। ये नाम आपको ध्यान से पढ़ना है, अघुलनशील, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है। अभी अभी मैंने आपको बताया था जल में घुलनशील विटामिन, जल में घुलनशील विटामिन आपका बी और सी, बी और सी जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्यारे साथियों मैंने आज आपको लगभग 35-36 क्वेश्चन करवा दिए, उम्मीद कर सकता हूँ आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे बहुत अच्छे से। आज मैं आपको 425 नंबर क्वेश्चन तक करवाऊंगा। अभी हमारे क्वेश्चन बचे हैं पिचहत्तर, पिचहत्तर क्वेश्चन बचे हैं। डोंट वरी, टेंशन मत लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से आपको मैं पिचहत्तर क्वेश्चन करवा दूंगा, दो वीडियो में करवा दूंगा। उसके बाद हमारी कौन सी क्लास आपके लिए स्टार्ट करनी है वो आप डिसाइड करेंगे। इस वीडियो के कमेंट में आप कमेंट करके बता देंगे कौन सी क्लास स्टार्ट करनी है, है ना। थ्योरी की क्लास स्टार्ट करनी है या फिर एमसीक्यू की क्लास चलने दूँ, वो आपके ऊपर डिपेंड है, वो आपको बताना है क्या करना है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। अगर प्यारे साथियों मेरी क्लास आपको पसंद आई है तो आप क्लास को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। और प्यारे साथियों एक बार आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको पसंद आई है तो आप कमेंट जरूर कर देंगे। थैंक यू, धन्यवाद जुड़ने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इसी प्रकार से आप अपना टाइम देते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाते रहिए। चलिए आज की इस क्लास को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं, आपसे विदा लेता हूं, फिर मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, bye bye.